Hello viewers, welcome to kids English Guru channel. आज हम आपको एक स्टोरी बताएंगे english और hindi में। स्टोरी का नाम है the palace and the hut. आप ध्यान से इस स्टोरी को सुनिएगा। पहले आपको english में बताया जाएगा ताकि आप उसको समझने की कोशिश करें कि ये क्या कहा जा रहा है, फिर हम उसका एग्जैक्ट मीनिंग आपको hindi में बताएंगे। तो चलिए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। The palace and the hut. King Vikramaditya was known for his justice and kindness. Even God sought his help in setting issues. In his kingdom, no one was unhappy. His people loved him and were proud of him. राजा vikramaditya अपने न्याय और दया के लिए जाने जाते थे। यहाँ तक कि देवताओं ने भी मुद्दों को स्थापित करने में उनकी मदद मांगी। उनके राज्य में कोई भी दुखी नहीं था। उनके लोग उनसे प्यार करते थे और उन पर गर्व करते थे। Once the Vikramaditya decided to build a palace on the river bank. He ordered his ministers to survey the site and start the work. The laborers were put to work and in a few days the palace was ready. Before bringing the king to show the palace, the minister decided to take a final look. इसका मतलब है एक बार vikramaditya ने नदी के किनारे एक महल बनाने का फैसला किया। उन्होंने अपने मंत्रियों को जगह का सर्वेक्षण करने को काम शुरू करने का आदेश दिया। साइट जगह। मजदूरों को काम पर लगाया गया और कुछ ही दिनों में महल तैयार हो गया। राजा को महल दिखाने के लिए लाने से पहले मंत्री ने अंतिम रूप लेने का फैसला किया। फाइनल लुक लेने का फैसला किया तो अंतिम रूप लेने का फैसला किया। Splendid, the minister exclaimed, looking at the palace. Then suddenly his eyes fell on something and he shouted, What is that? I did not see that before. All the laborers and the soldiers turned around. There was a hut just a few steps away from the palace gate. What is this hut doing there? Shouted the minister and added, And whom does it belong to? शानदार, मंत्री ने कहा महल को देखते हुए। फिर अचानक उसकी नजर कुछ पर पड़ी और वह चिल्लाया, वह क्या है? मैंने पहले ऐसा नहीं देखा था। सभी मजदूर और सैनिक इधर उधर हो गए। महल के गेट से कुछ ही कदम की दूरी पर एक झोपड़ी थी। यह झोपड़ी यहाँ क्या कर रही है? मंत्री चिल्लाया और कहा, और यह किससे संबंधित है? Sir, it belongs to an old woman. She has been living here for a long time, replied a soldier. Sir, यह एक बूढ़ी औरत का है, वह लंबे समय से यहाँ रह रही है, एक सैनिक ने जवाब दिया।
The minister walked up to the hut and spoke to old lady. I want to buy your hut. Ask for anything, he said. मंत्री झोपड़ी तक गया और बुढ़िया से बोला, मैं आपकी झोपड़ी खरीदना चाहता हूँ, कुछ भी मांगो, उन्होंने कहा। I am sorry sir, I can not accept your offer. My hut is dearer to me than my life. I have lived in it with my late husband and I want to die in it, the old lady said. जो old lady ने रिप्लाई किया उसे हिंदी में बता दो। मुझे क्षमा करें सर, मैं आपके प्रस्ताव को स्वीकार नहीं कर सकती। मेरी कुटिया मेरी जान से भी प्यारी है। मैं अपने दिवंगत पति के साथ इसमें रहती थी और मैं इसमें मरना चाहती हूँ, बुढ़िया ने कहा। मतलब जो उनके हस्बैंड थे वो उस, उनके साथ वहाँ रहती थी, अब वो मर गए हैं तो वो उसी में वो भी मरना चाहती है उसी कुटिया में। ये उन्होंने रिप्लाई किया है। The minister tried to tell her that her hut would spoil the charm of the newly constructed palace. But the old lady was strong in her stance and she was ready to face any consequences and any punishment. She refused to sell her hut to the king. The matter was then taken to the king. मंत्री ने उसे यह बताने की कोशिश की कि उसकी झोपड़ी नवनिर्मित महल का आकर्षण बिगाड़ देगी, मतलब लुक खराब कर देगी, लेकिन बुढ़िया अपने रुख में मजबूत थी और वह किसी भी परिणाम और किसी भी सजा का सामना करने के लिए तैयार थी। उसने राजा को अपनी झोपड़ी बेचने से मना कर दिया। तब मामला राजा के पास ले जाया गया। The wise and generous king thought for a while and then he said, Let the old lady have her hut where it is. It will only add to the beauty of the new palace. Then turning to the minister, the king said, Let us not forget that what seems ugly to us may be precious to someone else. बुद्धिमान और उदार राजा ने कुछ समय के लिए सोचा और फिर कहा, बुढ़िया को उसकी झोपड़ी जहाँ वहाँ है वहाँ रहने दो, यह केवल नए महल की सुंदरता में इजाफा करेगा। फिर मंत्री की ओर मुड़ते हुए राजा ने कहा, हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि जो हमें बदसूरत लगता है वह किसी और के लिए कीमती हो सकता है। The people then realized why their king was so highly respected by all the other people and by all the other neighboring kingdoms. लोगों को तब एहसास हुआ कि क्यों उनके राजा को सभी लोगों और अन्य सभी पड़ोसी राज्यों द्वारा बहुत सम्मान दिया जाता है। तो ये स्टोरी में आपको बताया गया है the palace and the hut की स्टोरी। इस स्टोरी का जो मॉरल है वो है what seems ugly to us may be precious to someone else. जो राजा ने कहा था कि हमें जो बदसूरत लगता है वह किसी और के लिए कीमती हो सकता है। तो जो भी चीज़ आपको बुरी लगती है हो सकता है वो किसी और के लिए वैल्यूएबल हो, तो उस चीज़ को आप नेगलेक्ट मत कीजिए। ये इस कहानी का मॉरल है। उम्मीद करता हूँ स्टोरी आपको पसंद आई होगी।
english में बताई गई है, आपने समझने की कोशिश की होगी और काफ़ी हद तक आप समझ भी पाए होंगे। तो उसका हिंदी जो मीनिंग है वो भी आपको बताया गया है। तो एक तरीके से ट्रांसलेशन है english टू hindi में स्टोरी का। उम्मीद करता हूँ स्टोरी आपको पसंद आई होगी और वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। तो आप हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स में, और अगर आपने अब तक हमारे चैनल kids english guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले। तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.